नमस्कार। आपने समुद्र में गोता लगाकर मोती को ढूंढने वाली कहानी तो जरूर सुने होंगे। दरअसल यह एक कहावत है और वो कहावत यहाँ पर फिट होता है। इसका नाम है माधव निदान। इस ग्रंथ का ये आयुर्वेद का एक बहुत विशाल और बहुत बढ़िया एक ग्रंथ है। ये ग्रंथ रूपी समुद्र है। यहाँ हमने प्रतिदिन गोता लगाना है और गोता लगाने से कुछ मोती यहाँ से निकलेंगे, यानी कुछ ऐसे नॉलेज आपको मिलेगा जो वाकई में आपके लिए बहुत कारगर होगा, आपके जीवन को चार चांद लगाने वाला होगा, आपके नॉलेज को बहुत एक्टिव करने वाला होगा। क्योंकि मैं इस ग्रंथ को रोज़ मैं स्वाध्ययन करता हूँ, आप भी करिए यदि आप आयुर्वेद का स्टूडेंट हो। आयुर्वेद अगर आप सीखना चाहते हैं, आप मेरे नाड़ी परीक्षण के संपूर्ण वीडियो अगर आप देखते हो, आयुर्वेद नाड़ी सीखना आप चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको चाहिए कि आप माधव निदान आप रोज़ इसको आप पढ़िए। चरक संहिता जो है रोज़ आप पढ़िए, यानी समुद्र में रोज़ आपने गोता लगाना है, कुछ ना कुछ आपको मिलेगा। ये देखिए ज़रा, मुझे एक मोती यहाँ मिल गया, पढ़ के सुनाऊँ मैं आपको। आपको ये मोती से आ, जितना महंगा मोती हो सकता है उससे सस्ता ये शायद नहीं है। ये वही समझ सकता है जिसने दिल से आयुर्वेद को जाना है और माना है। देखिए जरा, यस्य यस्य अंगावयवस्य बीजे बीजभाग उपतप्तो भवति तस्य तस्यंगावयवस्य विकृतिरुपजायते नोपजायते चानुपपा चानुपतापातः। ये देखो कितनी अच्छी बात है। इसके अर्थ जब आप सुनोगे तो आपको बहुत आनंद आएगा। दरअसल हम देखते हैं ना अपने समाज में आसपास में लोग जो है कई तरह के ऐसे असाध्य रोग से ग्रसित है और जिनका रोग कभी ठीक नहीं हुआ। कई सारे डायग्नोसिस हुए, कई सारे रिपोर्ट सामने आए, बट डायग्नोसिस में उस रिपोर्ट में कुछ सामने नहीं आता। डॉक्टर ने कहा कि आपका रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल है। बहुत सारे ऐसे एपिलेप्सी के मरीज हैं जिनका किसी भी तरह के इलाज से कोई उसमें बेनिफिट नज़र नहीं आ रहा है, मगर डॉक्टर के पास हम जब जाते हैं, नाड़ी चेक करते हैं, उसका नाड़ी में कुछ दिखता नहीं है, और एमआरआई, ईईजी, ईसीजी ये जितने भी जो चीज़ें हैं सब कुछ किया, बट वहाँ पर भी कुछ नज़र नहीं आता। फिर यजमान अपने सिर पे, अपने खोपड़िया पे हाथ रखे के कहेगा, यार आखिर ये है क्या भला, ये जो दिखता तो नहीं है लेकिन छोड़ता भी नहीं है। तो वो यही भला है, वो यही है। इसके अर्थ में ही उसके सवालों का जवाब छुपा है। हालांकि यह जो प्रसंग है वो अर्श निदान यानी बवासीर के प्रसंग में इसको बताया है। यहाँ ऊपर पहले वाग्भट्ट जी का एक रेफरेंस यहाँ पर दिया है इन्होंने। सहोत्थानम बलि बीजो पतप्ताता अर्शसम सहोत्थानम बलि बीजो पतप्तता अर्शसम बीजतप्तिस्तु माता पितृ पचारतः, यह शब्द यहाँ पर आता है। इसका मतलब क्या है?
वह पेशेंट, वह रोगी जिसका बवासीर कभी ठीक नहीं हुआ, कई सारे दवाई ऑपरेशन किया, कई बार कर चुका है, लेकिन नवीन जो बवासीर के जो अंकुर है वो दोबारा पनप जाता है, ब्लीडिंग दोबारा शुरू हो जाती है, वही जलन, वही समस्याएं दोबारा शुरू हो जाती है। कई सारे आयुर्वेदिक महंगे से महंगे रस रसकल्प वाले, स्वर्ण कल्प वाले सभी दवाइयाँ उसने खा लिया, लेकिन उसको कहीं से समस्या का समाधान दिखता नहीं है, नज़र नहीं आता। तो क्या हो सकता है उसके? तो यहाँ पर लिखा है कि यदि मनुष्यो मनुष्य प्रभव कस्मन्न जड़ादिभ्यो जाता पितृसदी स्वरूपा। अब देखो जरा, तत्र हेतु, अब इसके हेतु यहाँ पर बता रहे कि सहोत्थानाम बलि बीजो पतप्तता अर्शसा बीजतप्तिस्तु माता पितृ पचारत। यानी कि उस व्यक्ति के अर्शसा जो बवासीर हुआ, उस होने के पीछे हो सकता है उसके माता पितृ पचारता, उसके माता और पित पिता के गलत आचरण, गलत व्यवहार, गलत कर्म के फल से उनके रज और बीज तप्ती, यहाँ पर शब्द आता है बीज यानी रज और वीर्य में जो दोष उत्पन्न हुआ हुआ था, उसी के बलि बीजो है ना उपतप्तता, उन दोनों के रज और वीर्य के संयोग से जो चीज उसके गर्भ में जो पनप रहा था, वहां पर उस बीज में यानी उस रज में विकार उत्पन्न था, विकार था, और गर्भ के अंदर धीरे धीरे वह बीज ही वृद्धि को प्राप्त होते हुए बाद में संतान के रूप में बच्चा पुत्र या पुत्री बनकर के गर्भ से बाहर आया। आने के बाद सहोत्थानम, वह जो अर्श को उत्पन्न करने वाला जो हेतु दोष है, जो उस बीज में ही पहले से ही निहित था, वो अवसर को पाकर के बाद में उत्पन्न होना होना शुरू हुआ। उसके गुद मार्ग में ही वह बीज के अंदर विद्यमान जो दोष है पहले से ही बैठा हुआ था, जैसे ही समय आया अपने आप वो उत्पन्न हुआ। और उसी होने के फलस्वरूप ये देखिए ना जरा, माता पितरोरपचारः, उसके माता और पिता के ही गलत आचरण से पूर्वकृतम च कर्म तथा अन्येषामपि सहजानाम विकाराणाम, और माता और पिता के शरीर में और वहाँ रज और वीर्य में जो विकार उत्पन्न हुआ वो कहाँ से हुआ? क्या उनके गलत खान पीन से, गलत आचरण से हुआ ऐसे जो कि उसके बच्चे के शरीर में बवासीर हो गया? तो बोलते नहीं नहीं, सिर्फ खान पीन ही नहीं बल्कि पूर्वकृतम, उनके पूर्व कर्मों के फल भी हो सकता है।
पूर्वकृतम च कर्म, उसके माँ बाप के पूर्व जन्मों के कर्मों का फल स्वरूप उसके रज या वीर्य में दोष उत्पन्न हुआ हो सकता है। या अन्येषाम अपि, सिर्फ पूर्व जन्म के किए हुए दूषित कर्मों का परिणाम से उत्पन्न बच्चे के बवासीर हुआ, शरीर में अपने आप उत्पन्न हो गया। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि सहजानाम, उन माता और पिता के शरीर के रज और वीर्य यानी उसके पिता के सीमन में और माँ के एग में जो विकाराणाम, विविध प्रकार के सहजानाम विकाराणाम, अनेक प्रकार के सहज यानी स्वाभाविक जो विकार उत्पन्न हुआ, कुछ दोषों के कारण से और कुछ सहज स्वभावत अपने आप जो विकार उत्पन्न हुए, उसके वजह से यहाँ माता और पिता आपस में संयोग हुए, रज और वीर्य का ऐक्यता हुआ, उसके वजह से बच्चे का जन्म हुआ, बड़ा होता गया और एक समय आया और उस दोष जो उसके गुद मार्ग, गुद स्थान में आसपास में कहीं पहले से ही पड़ा हुआ था, समय पा करके सहोत्थानम अपने आप वो उत्पन्न हो गया। इसका हेतु और इसका मतलब क्या हो गया कि इस तरह का जो अर्श यानी बवासीर है, अब उस बच्चे के शरीर में जो पनपा वो कभी ठीक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये क्या है, सहजानम विकाराणम, ये सिर्फ उसके शरीर नहीं बल्कि उसके माँ बाप के सहज विकार के फलस्वरूप उसके शरीर में बवासीर हुआ है, यानी कि उसके पूर्व जन्मों के ही संस्कार स्वरूप ये सारी चीज़ें हुआ, तो अब कहाँ इलाज से ठीक होगा, नहीं हो सकता। लेकिन चरक ने तो इससे आगे जाकर के अपने बुद्धि को घुमाया और उनको कहा कि नहीं, सहजानम विकाराणम, सहज विकार सिर्फ बवासीर तक ही सीमित नहीं है। यहाँ तो बोला अवयवस्य बीजे अवयवस्य यस्य यस्य अंगस्य अवयवस्य, उस रज और वीर्य के अंग के जिस अवयव में, जिस हिस्से में उपतप्तो भवति, दोष उत्पन्न होगा, तस्य तस्य यानी उन अंग के अंग अवयवस्य, उसके एक अवयव में विकृति उपजायते, विकृति उत्पन्न हो सकता है। तो इसको हम जरा प्रैक्टिकल भी अब हम यहाँ पर जरा समझेंगे, इस वीडियो को जरा आप देखिए।
मैं आपको यह जो दिखा रहा हूँ बस प्रैक्टिकल थोड़ा सा मैं आपको ताकि समझाने का प्रयास करता हूँ, आपको समझ में। ये देखिए जरा, ये माँ के गर्भ में ये वीर्य गया। आप कहोगे पता नहीं ये बंदा कर क्या रहा है, लेकिन बाद में आपको ये चीज़ें समझ में आएगी। ये गया, मान लीजिए यह जो चीज़ है ये रज और वीर्य का ये संयोग से मातृगर्भ के अंदर इस तरह से ये पड़ा हुआ है, बस इसी तरह से ये पड़ेगा। अब इसके अंदर जिस तरह से जो ग्रंथकार जो बोल रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, यस्य यस्य अंग अवयवस्य बीजे बीज भागा उपतप्तो भवति। ये अंग भाग है इस बीज के, यानी इस बीज के, इस पानी के, यहाँ पर माता और पिता के रज और वीर्य यहाँ पर सन्निहित है। इस तमाम हिस्सों के किसी एक कोने में, अब वह जो चीज है माँ के माध्यम से भी आ सकता है, उसके फादर के माध्यम से भी आ सकता है, नहीं कह सकते कहाँ से आया नहीं पता, लेकिन किसी से भी आया हो। ये देखिए जरा, इस दोष में, इस रज में, ये देखिए जरा, दोष एक कोने में उत्पन्न हुआ। ये श्लोक और यह ग्रंथकार बस यहां पर यही बताना चाहता है, ठीक है। उत्पन्न हुआ ना दोष। अब ये देखिए जरा, जैसे जैसे यही रज और वीर्य वृद्धि अवस्था को प्राप्त होगा, मान लीजिए ये देखिए जरा, ये बढ़ रहा है, रज और वीर्य बढ़ते हुए पेट के अंदर बच्चे का जो साइज जो है, आप देख रहे हैं ना, साइज बढ़ रहा है। बस मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, साइज बढ़ रहा है ये, और साइज बढ़ते हुए मान लीजिए ये हो गया इसका सिर, ये हो गया इसका हाथ, ये हो गया इसका पेट, ये हो गया इसका गुद मार्ग और ये हो गया इसका पैर। बस कल्पना कीजिए, यही रज और वीर्य के इसी तरह से ये बड़ा होता जाएगा ना। ये देखिए जरा, धीरे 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 ये बड़ा होते जा रहा है, बढ़ रहा है ये, बढ़ते हुए धीरे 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 ये बढ़ गया। अब वह जो दोष है जहां पर इकट्ठा है ज्यादा मात्रा में, ये जा रहा है ना, जैसे जैसे शरीर बढ़ेगा वृद्धि अवस्था को प्राप्त होगा, बाद में आंख बनेगा, लीवर बनेगा, किडनी बनेगा, सिर बनेगा, सब कुछ बनेगा, हार्ट बनेगा। उसके बाद ये देखिए जरा, ये बनते हुए पूरा ये शरीर का अवयव है। यहाँ पर वह जो दोष, जो रज दोष है, जो विकार है, तस्य अंग अवयव से विकृति उपजायते। अब यहाँ पर ये जो पहले वाला जो विकृति है, ये यहीं से बढ़ते हुए, ये चूंकि ये दोष यहाँ पर था तो यहीं से इसका विकार उत्पन्न हो गया।
और ये इस विकार से उत्पन्न होने वाला जो समस्या है उसको हम ठीक नहीं कर सकते। यह कैंसर भी दे सकता है, यह आपको आपके इंटेस्टाइन में अगर ये, अगर इससे इंटेस्टाइन बना हुआ है तो आपको ग्रहणी हो सकता है और वो ऐसा जो कभी ठीक नहीं हो सकता। अगर ये आपके ब्रेन में, ये पॉइंट अगर ब्रेन में जाएगा तो ब्रेन में ट्यूमर हो जाएगा और वो कभी ठीक नहीं होगा। ये पॉइंट चूंकि ये विकार से युक्त है ये, तो ये अगर गुद मार्ग में होगा तो हर्षा होगा, बवासीर होगा और वो ऐसा होगा कि जो कभी ठीक नहीं होगा। अगर ये ब्रेन में होगा तो एपिलेप्सी हो सकता है। तो ये जो चीज़ है जहां जहां जाकर के वृद्धि को प्राप्त होकर के अर्गन्स को निर्माण करेगा, उस दोष से संयुक्त होकर के वो अर्गन बनेगा। अगर ये लीवर में है तो किसी किसी का लीवर बहुत कमजोर होता है बचपन से, जन्म से ही, तो इसे हम बोलते हैं जन्मजात दोष और विकृति। और यही है वो जो जेनेटिक प्रॉब्लम जिसको हम बोलते हैं। इसे, इस रज और वीर्य से उत्पन्न जो यहाँ पर अंग अवयव बोलते हैं ना, जैसे ये अंग अवयव है पूरा, इसे हम क्रोमोसोम बोलते हैं। एलोपैथिक वाले इसको क्या बोलते हैं? इस सारे प्रोसेस को क्रोमोसोम बोलते हैं। इसे ही अंग अवयव बोलते हैं। क्रोमोसोम का मतलब है अंग अवयव। उसी क्रोमोसोम से लीवर बन सकता है, किडनी बन सकता है, हार्ट बन सकता है, स्टेंट, ये सारी चीज़ें वहाँ से बन सकता है, ब्रेन बन सकता है, आंखें बन सकता है, दांत बन सकता है, मन के भावनाएं बन सकता है। वो सारी चीज़ें पहले ही तय हो जाता है। जब कब तय होगा? जन्म के बाद नहीं, ये उसी वक्त तय होगा जब रज और वीर्य का यहाँ संयोग होगा। आज का वीडियो का सारांश ये है कि लड़का होना, लड़की होना, उसका स्वभाव कैसा होना, कौन सा रोग होना, कब उत्पन्न होना, किस तरह का रोग होना, ये सारी चीज़ें तभी डिसाइड होता है जब रज और वीर्य का संयोग माँ के गर्भ में होगा। ठीक है, बहुत सारे लोग मैंने देखा है, आपको हम दवाई दे देंगे जी, आपके संतान में पुत्र प्राप्त होगा, तो आप ऐसा करना कि तीन महीने के बाद जब आपका शारीरिक संबंध होगा उसके तीन महीने के बाद आप दवाई खा लो। तीन महीने के बाद खाना है और एक ही बार खाना है। तो अब उनको मैं ये समझाना चाहूँगा, बस यही मैं उनको ये चीज़ में बस समझाना चाहता था कि फिर इस इस इसको आप क्या कहोगे फिर, यस्य यस्य अंग अवयवस्य बीजे बीजे भाग उपतप्तो भवति। यहाँ तो बीज और रज और वीर्य पड़ते ही उस व्यक्ति के, उस लेडीज के गर्भ के अंदर उस बच्चे के हर एक अंग के अवयव का यहाँ डिसाइड हो रहा है। अगर वहाँ दोषयुक्त वह जो अवयव है तो वो फिर बाद में विकार युक्त होगा और वो जेनेटिक प्रॉब्लम वाला होगा, वो लड़का है लड़की है, सारी चीज़ तो पहले ही तय हो रहा है। फिर तीन महीने के बाद दवाई देने का क्या मतलब होता है? वो तो भैया पहले ही हो चुका है। अब लड़का होना लड़की होना पहले ही डिसाइड हो चुका है। इसीलिए अगर वाकई में लड़का की अगर आप चाह रखते हो तो इस इस ब्रह्म वाक्य को, इस सूक्ति को, इस शब्दों को भी अपने दिमाग में जरूर बिठाइए। मैं अभी भी आपको बोलता हूँ, आप बड़े डॉक्टर हो, छोटे हो, एक साधारण आयुर्वेद को जानने और सीखने का प्रयास करते हो, आपको माधव निदान, चरक और अष्टांग हृदय इसे आपने निरंतर स्टडी करते रहना है। तो इस तरह के मोती आपके सामने आएगा। रोज जब आपसे अभ्यास होगा तो अभ्यास स्वरूप आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएगा। तो इस तरह की खुराफाती वाले जो विचार है आपके मन में कभी नहीं आएगा कि मैं किसी लेडीज़ को तीन महीने के बाद दवाई दूंगा तो उसको लड़का होगा अथवा लड़की होगी। क्योंकि देखो, इस आप्त वचन को हमने जरूर कभी भी ये ध्यान देना कि ग्रंथकार ग्रंथ में क्या लिखा है, चरक ने क्या लिखा है, सुश्रुत ने क्या लिखा है, माधव निदान में क्या लिखा हुआ है, वाग्भट्ट जी क्या बोलते हैं उस विषय को लेकर के, उस समस्या को लेकर के, उसको हमने आप्त वचन समझ करके उसी को हमने अंगीकृत करना है। ऐसा नहीं कि आपके पड़ोस में किस कौन से हकीम जी ने क्या बोला, हकीम जी ने बोला अपने हिसाब से, चलो अच्छी बात है, लेकिन उनके बातों को भी हमने इन ग्रंथों में ढूंढने का प्रयास करना है कि वो सही बोल रहे हैं कि नहीं। पुराने ज़माने में आयुर्वेद से संबंधित बहुत सारी गलतियां हुई है हमारे हकीमों से, हमारे बड़े बुजुर्गों से, बुरा न मानना। बहुत सारे लोग हैं जो मुझे फ़ोन करके बोलते हैं कि सर आपको तो कुश्ता के बारे में पता ही नहीं है, कुश्ता ऐसा होता है वैसा होता है। मैं सब जानता हूँ कुश्ता क्या होता है, लेकिन वो कुश्ता भी हमने किसी के ऊपर तभी प्रयोग करना है जब ये आपको अनुमति देगा। तो सबसे पहले हमारे लिए किसी भी आयुर्वेदिक वैद्य हो, आयुर्वेदिक स्टूडेंट हो, आयुर्वेद पढ़ने वाले, चाहे बीएमएस हो, चाहे कोई भी हो, सबके लिए ये ग्रंथ आपता वचन समझ करके इसका प्रतिदिन निरंतर आपने इसका स्तवन करना है, एक भगवान समझ करके इसका आपने माधव निदान। तो दीजिए आज विदा, आने वाले समय में फिर किसी इसी तरह के कोई एक विशेष प्रसंग को लेकर के मैं आपके सामने उपस्थित होऊंगा। जय श्री राम।